हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक ऐसी सब्ज़ी बनाना बताऊँगी आपको जो खाने में टेस्टी भी लगता है और हेल्दी भी है। लेकिन ये सब्ज़ी से समझ में नहीं आता है कि क्या बनाऊँ, तो आज मैं एकदम डिफरेंट तरीका बताती हूँ बनाना। तो फिर चलिए बनाते हैं। आज हम इस सब्ज़ी को बनाएँगे पालक से। उसके लिए क्या करना है, एक पाव पालक लेना है। अब इस पालक को अच्छी तरह से धो के कट करना है। अब पालक को हमने एकदम छोटे में कट कर लिया, जितना छोटा हो सके उतना छोटा आप काट लें। अब इसमें डालना है एक मुट्ठी के बराबर हरा पत्ता वाला प्याज, जो इसके टेस्ट को बहुत ज़्यादा उभारता है। और यदि आपके पास हरा प्याज नहीं है तो आप कच्चा प्याज काट के डाल दें। तो अब इसमें डाल देंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार, साथ में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर। अब हमें डालना है इसमें दो से तीन चम्मच बेसन। अब स्टार्टिंग में मैं यहाँ पे दो ही चम्मच डाल रही हूँ, फिर ज़रूरत पड़ेगा उसी हिसाब से डालेंगे। अब हाथ से अच्छी तरह से मसल मसल के मिक्स करना है, क्योंकि पालक में पानी होता है तो हमने नमक डाला है तो ये पानी छोड़ देगा। अब देखिए हमने दो ही चम्मच इसमें बेसन डाला है, दो चम्मच में ही अच्छी तरह से बाइंडिंग इसमें आ गया है और गीला भी हो गया है। जैसे गीला हो गया है मीन्स बाइंडिंग आ गया, आप जैसे हाथ में लेंगे इसका गोल करेंगे ना तो गोल हो जाएगा, तो समझिए बेसन एकदम परफेक्ट डला हुआ है। तो आज हम इस सब्जी को बनाएँगे ये छोटी वाली कटोरी में। तो क्या करना है, कटोरी को अच्छी तरह से धो के और इसमें हल्का सा तेल लगा लें। तेल लगाने से चिपकता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। अब इस तरह से इस मिक्सचर को डाल के हल्का हल्का हाथ से प्रेस कर दें, तो सारे में इसी तरह से फील कर देना है। अब हमने सभी कटोरी में इस तरह से मिक्सचर को फील कर दिया है। तो अब इसे हम स्टीम में पकाएंगे, जैसे हम लोग ढोकला बनाते हैं सेम उसी प्रोसेस से। तो क्या करना है, एक पैन में पानी गर्म करेंगे। जब पानी अच्छी तरह से उबल जाएगा तो बस कटोरी को डाल देंगे और कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट में ये अच्छी तरह से पक जाएगा। जब तक वो पक रहा है तब तक हम एक मसाला रेडी कर लेंगे। उसके लिए एक प्याज लेंगे मीडियम साइज़ का और इसमें तीन से चार कली लहसुन का डालेंगे, एक टुकड़ा अदरक, आधा चम्मच कच्चा जीरा। कच्चा जीरा से अच्छा फ्लेवर और टेस्ट दोनों आता है। बस अब ढक्कन बंद करके पीस लेंगे। अब ये प्याज का मसाला अच्छी तरह से पीस चुका है, हमने बहुत ज़्यादा चिकना नहीं किया है, दानेदार ही रखा है। तो जब तक हमने प्याज को पीसा तब तक ये भी अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसे निकाल के ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। अब इसे हमने निकाल लिया है, निकाल के अच्छी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। ठंडा होने के बाद इसे इस तरह से चम्मच से निकाल लेना है, आसानी से निकल जाता है, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगता है और चिपकता भी नहीं है, सबसे ख़ास बात ये है। अब हमने सारे पीसेस को निकाल के रेडी कर लिया। तो चलते हैं फिर अब सब्ज़ी बनाने की ओर। सब्ज़ी बनाने के लिए एक कढ़ाई में तीन चम्मच तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये तेल गर्म हो गया, अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा।
अभी जीरा क्रैकल हो गया तो अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने से तेल में अच्छा टेस्ट आता है। अभी जो हमने प्याज का मसाला रेडी कर रखा है, उस प्याज को डाल देंगे और डाल के अच्छी तरह से भूनेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक प्याज का कलर चेंज नहीं हो जाता है। अभी प्याज पूरी अच्छी तरह से भुन गया है। प्याज को भुनने में बहुत टाइम नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में अच्छी तरह से भुन गया। अब क्या करेंगे, एक बड़े साइज़ का टमाटर जिसको हमने मिक्सी के जार में डाल के पीस लिया है। आप चाहें तो काट के भी डाल सकते हैं, लेकिन काटा हुआ से ज़्यादा टेस्टी लगता है पीसा हुआ। अब टमाटर को भी भूनेंगे दो से तीन मिनट के लिए कि टमाटर का पानी अच्छी तरह से सूख जाए। अब ये मसाला भून के अब इस मसाले में डाल देंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार, साथ में ही आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। बस अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और भूनेंगे भी। तब तक भूनेंगे जब तक मसाला से हल्का हल्का तेल नहीं छोड़ने लगता है। अब ये मसाला पूरी अच्छी तरह से भुन गया। भुनने के बाद आप देख सकते हैं कलर भी चेंज हो गया और हल्का हल्का तेल भी रिलीज़ होने लगा है। तो अब इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे। पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ग्रेवी में उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। अब ग्रेवी में पूरी अच्छी तरह से उबाल आ गया है तो हमने जो पालक का कोफ्ता बना के रखा है उस कोफ्ते को डाल देंगे। बस डाल के इसी तरह से पाँच मिनट के लिए उबलने के लिए छोड़ देंगे कि अंदर तक ग्रेवी चला जाए, एकदम सॉफ्ट हो जाए। अब ग्रेवी में पूरा उबाल आ गया है और सब्जी भी बन के रेडी हो गया है। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर PalakbkiSabji एक ही तरीके से खा के बोर हो गए हैं तो आप इस डिफरेंट तरीके से एक बार पालक को बना के देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और हेल्दी भी है। इसमें हमने बहुत ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं किया है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।